the price of a tea increased by 20% by what percent should a household reduce to consumption so that the additional expense does not increase beyond 2% okay जबी भी हम लोग original क्या मानेंगे 100 मानेंगे okay original original price मैंने माना कितना 100 तो अब जितना भी बढ़ेगा 100 में बढ़ेगा चाहे percentage में बढ़ेगा चाहे रूपीस में बढ़ेगा 100 में बढ़ेगा तो increase क्या हुआ है इंक्रीज कितना हुआ 20% इंकेज हुआ याने कि 100 था 20 इंकेज हुआ 120 और बोल रहा है expense जो है मेरा वो बियॉंड दो से दो परसंट सी जादा नहीं होना चाहिए जो expense है तो परसंट याने कि 102 से जादा नहीं होना है तो यह दोनों का difference देखेंगे कितना है 18 का difference मैं एक्चुल मैं ढून रहा कहा हूं household reduce their consumption कितना हुआ मुझे लेना है कितना reduce कर रहा household 18 जो increase हुआ वो नीचे लिखेंगे परसंट इंटो 100 देखेंगे 0 से 0 कैंसल 2 6 6 से करेंगे 6 2 से 12 6 3 जाएटी तो 1 जा 2 2 5 3 से 15 15 परसंट मेरा इसका answer आ जाएगा option number D thank you